चुलबुली चान्नी के जाने के बाद से बलेवुड गमगीन है श्री देवी की परसनल लाइफ हो या प्रॉफेशनल लाइफ उन्होंने दोनों में ही बेहतर संतुलन बनाया और एक अलग मुकाम बनाया आईए जानते हैं उनकी जीवन की ऐसी दस बातें जो बहुत कम लोगों को पता है महज 4 साल की उम्र में श्री बड़े परदे पर आ गई थी 6 साल बाद 1935 में वे बत और कलाकार पहली बार बोलिवुड फिल्म जूली में दिखी 54 साल की उम्र में फिल्म अभिनेत्री श्री देवी का दुबाई में निदन हो गया हाला कि अभी मौत का कारण सही से पता नहीं लग पाया है फिल्म इंडिस्ट्री में श्री देवी ने सिनिमा के लिए 50 साल काम किया साल 1969 में आये में थेरु मुगम की धुन आईवान श्री देवी की पहली फिल्म थी इसमें श्री देवी ने मत और बाल का लाकार काम किया था श्री देवी का वास्तविक नाम श्री अमाई यंगर रयप्पन था परदे पर उनके लिए श्री देवी नाम तय किया गया जीतेंद्र के साथ श्री देवी ने 16 फिल्मों में काम किया जिन में 13 काम्याब रही और 3 फ्लॉप रही सद्मा 1983 में रिलीज हुई थी सद्मा के रोल के लिए श्री देवी को खूब सा रहा गया सद्मा तमिल फिल्म मूंदरम पिराई की रीमेक थी श्री देवी उन गीनी चुन्नी अभिनेत्रियों में से एक हैं जुन्होंने धर्मेंद्र और उनके बेटे सनी देवल दोनों के साथ काम किया है 1989 में आईचान्नी से श्री देवी को बेशुमार शोहरत मिली उन्हें यश्चोप्रा की फेवरेट की रोईनों में गिना जाने लगा लमहे में यश्चोप्रा ने उन्हें एक बार फिर कास्ट किया चाल बाज, 1989 और खुदा गवा, 1992 में श्री डबल रोल में दिखी बताया जाता है कि काबुल में खुदा गवा, 10 हफ्तों तक हाउस फुल चली थी कहा दाता है कि शुरुआत में कई फिल्मों में श्री देवी ने अपनी फिल्मों की खुद डबिंग नहीं की थी यह फेक्ट BBC वेब साइट से लिए गए हैं